स्वामी नारायन आरे संबंत अधार सो छोंतेरना माक्षर सुधी एकाद श्रीने दिवस श्री जी महाराज श्री कड़रा मद्धी दादा खाचरना दर्भार मा विराज मान हता अनि सर्वे श्वे द्वस्त्र धारन गर्याता अनि पोताना मुखारविंद नी आगर साधू तथा देश देशना हरी भक्तनी सभाबरायने बेठी अती पची श्री जी महाराज बोल्या आजे इंद्रियोंनी जे क्रिया छे तेने जो श्री क्रुष्ण भगवान अनि तेना भक्तनी सेवाने विशे राखे तो अन्ता करण शुद्ध थाई छे अने अनंत कार्णा जे भाप जीवने वल्ग्या छे तेनू नाश्थ जाई छे अनि जो इंद्रियोंनी व्रुत्तियोंने स्त्री आदिकना विशे मा प्रवर्तावे छे तो एनू अन्ता करण ब्रश्ट थाई छे अने कल्यानना मार्ग थकी पड़ी जाई छे माटे शाष्थ्रमा जीवी रीते विशए भोग व्यानू कईउँ छे ते वी रीते नियममा रहीने विशए भोगवा पान शाष्थ्रनी मर्यादाने उलंगन करीने भोगवाने अने साधुनो संग राखवो अने कुसंग नो त्याग करवो अने जारे एकुसंग नो त्याग करीने साधुनो संग करे छे त्यारे एने देहने विशे जे अहम बुद्धी छे ते निवृत्ती पामे छे अने देना संबंधीने विशे जे ममत्व बुद्धी छे ते निवरुत्ती पामे छे अने भगवानने विशे असाधारण पृती थाई छे अने भगवान विना अन्यने विशे बैराग्य थाई छे पची तेने ते दिवस स्वामिश्री सजानंजी महराज दादा खाचरना दर्भार मां लिमडा नी सामा गोख मां विराजमान हता अने दिवस फोर एक चड़यो हतो अने लिमडा हैटे परमहुसनी सभा बेठी हती अने गृहस्त सत्संगी पन बेठा हता अने सांख्ययोगी कर्मयोगी बायूनी पन सभा हती ते समयने विशे श्री जी महराज एम बोल्या जे हे परमहंसो जेने जे अंगनी अतीशे द्रड़ता होई ते सर्वे पोत पोताना अंगनी वाद करो अने जे अंग काचू पोचू जनातू होई तो ते अंगनी वात करशो मा अने ते द्रड अंगनी विगती जे जेने भगवान ना स्वरुपनो अती द्रड निष्चै होई तो ते अंगनी वात करजू ने जिने आत्मग्नाननु अती बल होई तो ते अंगनी वात कर जो जे हुँ तो दे न थी ने आतमा छो अने वली जिने दिलोभी तथा निशकामी तथा निश्प्रुही तथा निश्वादी तथा निर्मानी ए पंच वर्तमानमा जे जे अंगनी अती द्रड़ता होई ते ते अंगनी सर्वेवाद कहो पची तो श्री जी महाराज वो ते प्रसंधैने बोल आजे प्रथम तो अमे अमारा अंगनी वात करिये पची तमे तमारा अंगनी वात कर जो एम कईने पची श्री जी महाराज एम बोल्या जे, श्री नर नारायन ना प्रताप थकी, अमने एवुँ वर्ते छे, जे हुँ आत्मा छूं, अचेद्य छूं, अभेद्य छूं, सक्चिदानंद छूं, अनि आमारी जे मोटब छे, तेतु स्वस्वरूपनो प्रकाश, तथा श्री नर नारायन नी उपासना ते व बड़े छे, पन भारे भारे वस्त्र, तथा अमुल्य आभूशन, तथा रत्थ पालकी, हाथी गोडा, तेनी जे अस्वारी ते वड़े करीने मोटप नथी, अने जगतना सर्वे मानस, अने जगतना सर्वे राजा, सत्संगी थाईने, हाथ जोडीने उभार है, ते वड़ करीने पन अमारे मोटाई नथी, अने आ सत्संगी सर्वे छे, ते विमुग थाई जाई, अने मुने कोई माने नहीं, अने पहरवाने वस्त्र, अने रहवानी जग्या नमले, तेने करीने अमारी हीनप थती नथी, अमारी मोटप तो श्रिनर नारान नी उपास ना वड़े करीने, हुँं भ्रम चुं, हुँं आत्मा चुं, एवी रितनी जे मारी मोटप, ते तो हुँ मुगवाने इच्छुं, अत्वा बिजागोई भ्रम्मादीक जेवा छे, ते मुगावाने इच्छे, तोई पन, अमा मोत अप्तले नहीं अनिया मारे श्री नर्णारायन नी उपासना चे ते पोतानों जे भ्रम्रुप तेने विशे परभ्रमने परमात्मा एवा जे श्रीनर नारायन तेमनी साकार मुर्ति तेनी उपासना चे ते कोई पोताने अनुभवे करीने कहे अथवा शास्त्रे करीने कहे जे परभ्रम जे पुर्षुत्तम ते आखारे रहित छे तो ते वात अमने मनाई नहीं काँ जे ते पुर्षोत्तमनी कृपा थकी ए पुर्षोत्तमनु साकार स्वरूप तेने हुँ प्रत्यक्ष देखोंचू अने अमारा रदैमा एम समझाई छे जे पर ब्रह्म एवा जे पुर्षोत्तम तेने आकारे रहित कहे छे तेने परमेश्वर्नी वाद पन समझाणी न थी ने तेने ते स्वरूप नू दर्षन पन न थी अने ते शास्त्रने समझी जानता न थी अने शास्त्रमा जे भगवाननू निराकार स्वरूप कहूं छे तेतो माईक आकारने खोटा करवाने अर्थे कहूं छे का जे भगवानने मुर्तिने विशे माईक जे पंच भुत तथा दश इंद्रियो तथा चार अन्त करण ते प्राकृत जीवना जेवा न थी माटे शास्त्रे निराकार कहा जे अने भगवानने अलवकिक आकार तो छे खड़ो जो भगवानने नेत्र छे तो ते नेत्रे करिने पुरुष द्वारे माया सामू जुए छे ते आरे माया माथी अनन्त कोटी ब्रह्मांद उत्पन्था आई छे ते ब्रह्मांदोंने विशे ब्रह्मादिक देव अनन्त कोटी उत्पन्था आई छे अने ते ब्रह्मांद मां सर्ज्या एवा जे स्थावर जंगम जीव ए सर्वे उत्पन्था आई छे मादे भगवानने नेत्र पन छे अने जे दाडे स्थावर जंगम शुष्टी सर्वे नो नाश्था आई छे ने महा प्रलैत आई छे त्यारे एक अज पुर्षो तम रहे छे ते दाडे वेद आवीने भगवानने स्थुती करे छे ते स्थुतीने सांबलीने भगवान विश्वने सर्जे छे तो भगवानने कान पन छे इवी रिते चौदे इंद्रियों छे पान अलाव हो किक छे अने मन वानी थी पर छे अने राम कृष्णा दिक रुपे करीने जीव ना कल्यान ने अर्थे प्रवर्ते छे त्यारे अतिशे दया करीने जीव ने द्रश्टी गोचर थाई छे ने एम धारे छे जे हुँ द्रश्टी गोचर नहीं थाउं, तो जीव मारू ध्यान तथा स्मरन, पूजन, अर्चनादिक, शीरीते करशें, माटे ज्ञानी, अज्ञानी, सर्वेने प्रत्यक्ष जनाई एवा थाई छे, पन भगवान तो जेवा छे, तेवाने तेवा आज छे, जीव ने द्रश्टी गोचर थाया माटे, काई माईक एवा जे देह अने इंद्रियो युग्त नती, माटे जे पगवानने निराकार कहे छे, ते अमने कोई काले मनाई नहीं, अने ते श्री नर नाराण नी उपासनाने प्रतापे करीने आग ब्रह्मान्द नु राज्य आवे, अने ब्रह्मान्द माँ जेदली देवांग ना आदी स्त्रियो छे, ते सर्वे आवी ने सेवा माँ हाजर उभी रहे, अने जेकला ब्रह्मान्द माँ सारा पधार्थ छे, ते सर्वे लावी ने हाजर करे तो ओए पन ए सर्वे मली ने अमने मोँ पमारवा समर्थ न दी, अने धारियें जे अमों, मों, पामी ने एमा बंधाई हैं तो पन कोई रीते अमारे बंधनज थाई नहीं एवी अमारे इष्ट देवनी कृपाय करीने स्वा स्वरूपनी द्रड़ता छे अने कोई ने दिकरो देवो, के कोई ने द्रव्य देवो, के कोई मुवाने जीवतो करवो, के कोई ने मारवो, एतो अमने नथियावर दू पन जीवनों जे रीते कल्यान थाई, अने जीवने भगवानना धाममा पहुचारो, ते तो अमने आवरे छे अन्य हवे तो हमे वधु नहीं बोली एँ ने जो बोली एँ तो बोलता बोलता वधु बोलाई जवाई एवा वचन कही ने सुंदर शरद रुतुना कमल सर्खा नेत्रे करी ने सर्व परम हमस सामु जोही ने हस्ते मुखे संटो प्रत्ति बोलाजे हे संतु हवे तमे तमारा अंग नी वाद कहो पची पोते हेम बोल्या जे अमेने तमे तो एक अंग वाला छी माते अमारा अंग मा तमारो भाग छे माते अमे कईयों ते रिते सर्वे द्रड निष्चे राख चो एवी रिते श्री जी मारा जे पोतानु अंग गही देखारियों ते भक्त जन्य अर्थे छे अने पोते तो शक्षात प्रशुत्तम नारायार छे इते यी वचनाम्रतम एवी रिते गडरा प्रतम प्रक्रणनु आठुमूर वचनाम्रुत थयो झाल